तो फ्रेंड्स, jyotish gyan mala चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करेंगे हाथ में पाए जाने वाले उन सात चिन्हों के बारे में जो कि किसी भी व्यक्ति की मैरिज में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो हम एक एक करके सभी चिन्हों को डिस्कस करेंगे। आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और फ्रेंड्स लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे शास्त्रों में मैरिज या विवाह को बहुत ही महत्व दिया गया है और इसे सोलह संस्कारों में से एक संस्कार माना जाता है। हमारी हथेली में भी हम विवाह से संबंधित जो जानकारियां हैं उन्हें आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। यदि वैवाहिक जीवन में कुछ समस्याएं या प्रॉब्लम हो तो वे भी हमें हथेली से आसानी से चिन्हों के द्वारा प्राप्त प्राप्त हो जाती हैं। हमारी हथेली में लिटिल फिंगर के जो नीचे वाला स्थान होता है, ये जो स्थान होता है उसे हम बुध स्थान कहते हैं। और बुध स्थान पर आड़ी रेखाओं के रूप में किसी किसी के हाथ में यहाँ एक रेखा होती है और किसी किसी के हाथ में एक से अधिक रेखाएं यहाँ पर इस स्थान पर पाई जाती हैं। तो ये जो आड़ी रेखाएं होती हैं इनमें से जो रेखा सीधी, लंबी और क्लियर होते होती है उसे हम विवाह रेखा मानते हैं और इस स्थान पर पाई जाने वाली जो अन्य रेखाएं होती हैं वो डीप रिलेशनशिप की लाइंस कहलाती हैं। तो यदि विवाह रेखा या मैरिज लाइन मान लीजिए क्लियर है, स्ट्रेट है और विदाउट एनी कट्स है, तो ऐसे लोगों की जो मैरिज लाइफ होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। परंतु यदि मैरिज लाइन में दोष हो तो मैरिड लाइफ काफ़ी ख़राब होती है और उसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स रहते हैं। इसमें मैरिज लाइन यदि कर्व लेती हुई मान लीजिए नीचे की तरफ, जैसे कि यहाँ पर हम इस रेखा को मैरिज लाइन मानेंगे क्योंकि ये सीधी, सहज और लंबी है। यदि ये कर्व लेती हुई मान लीजिए नीचे की तरफ व्यक्ति के हाथ में चली जाएगी तो कर्व लेकर यदि नीचे मुड़ेगी तो यह अच्छा संकेत नहीं माना जाता है, क्योंकि ऐसे लोगों के लाइफ पार्टनर जो होते हैं उनको हेल्थ इश्यूज रहते हैं। और यदि ये कर्व जो है वो हार्ट लाइन को टच कर जाए, ये लाइन आपको जो दिखाई पड़ रही है ये हार्ट लाइन है, तो यदि मैरिज लाइन इस तरीके से कर्व लेती हुई हार्ट लाइन को टच कर जाती है तो ये जो है अच्छा संकेत नहीं माना जाता और इसमें लाइफ पार्टनर के साथ लड़ाई झगड़े और तनाव की स्थितियां इतनी ज़्यादा पैदा हो जाती हैं कि कई बार सेपरेशन और डिवोर्स भी व्यक्ति का हो जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स जो दूसरी स्थिति होती है उसमें दूसरी स्थिति में जो मैरिज लाइन है वो टूटी फूटी रहती है। यहाँ पर जो मैरिज लाइन होती है वो इस तरीके से दो पोर्शन में टूटी फूटी रहती है इस तरीके से। तो ये जो मैरिज लाइन है ये भी अच्छी नहीं मानी जाती है क्योंकि ये वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है और ये जो लाइन है इसके कारण व्यक्ति जो है वो अपने पार्टनर से सेपरेट हो जाता है। परंतु चूंकि ये लाइन आगे चलकर वापस कंटिन्यू हो रही है, इस तरीके से कंटिन्यू हो रही है, तो कई बार इनके रिश्ते जो हैं वापस सुधर जाते हैं और फिर से इनकी मैरिज लाइफ जो है वो ठीक से चलने लगती है। परंतु मान लीजिए ये गैप यदि ज़्यादा हो, किसी की हाथ में इस तरीके से ज़्यादा दूरी पर गैप हो, तो अधिक दूरी से पे गैप होने के कारण कई बार व्यक्ति का लीगली सेपरेशन भी हो जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, यदि मैरिज लाइन मान लीजिए मैरिज लाइन के ऊपर फोर्क है, इस तरीके से दो भागों में यहाँ पर डिवाइड हो गई है, यानी कि एक फोर्क बना हुआ है यहाँ पर मैरिज लाइन के ऊपर इस तरीके से, तो ये भी अच्छा संकेत नहीं माना जाता है और ऐसे लोगों की Married Life भी काफ़ी ख़राब होती है और ये अपने पार्टनर से हमेशा किसी न किसी बात पर झगड़ते रहते हैं और स्थितियाँ इतनी ज़्यादा बिगड़ जाती हैं कि इन्हें भी सेपरेशन जो है देखना पड़ता है और कई बार तो डिवोर्स जो है इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। यदि दोनों ही हाथों में मान लीजिए इस तरीके की फोर लाइन है मैरिज की, तो डिवोर्स की स्थितियाँ देखने में आती हैं। अगली स्थिति में फ्रेंड्स मान लीजिए मैरिज लाइन जो है उस पर, मैरिज लाइन के ऊपर मान लीजिए यहाँ पर क्रॉस का चिन्ह बना हुआ हो, या फिर यहाँ पर कोई द्वीप जैसा चिन्ह बना हुआ हो, या फिर यहाँ पर स्टार या फिर तिल का चिन्ह हो, इस, इस मैरिज लाइन के ऊपर तिल जैसे चिन्ह यहाँ पर बने हुए हों, तो ये सारे चिन्ह भी जो हैं वो अच्छे नहीं माने जाते हैं। और ऐसे लोगों के जो लाइफ पार्टनर होते हैं उनको हमेशा ही हेल्थ प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं और इस तरह के जो साइन होते हैं वो कई बार लाइफ पार्टनर की सडन डेथ को भी दर्शाते हैं। ऐसे साइन होने पर व्यक्ति को वैवाहिक सुख नहीं मिल पाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, यदि मैरिज लाइन मान लीजिए आगे बढ़कर किसी किसी के हाथ में मैरिज लाइन जो होती है वो आगे बढ़कर सूर्य क्षेत्र तक पहुंच जाती है। ये आपको जो रिंग फिंगर के नीचे वाला स्थान दिखाई दे रहा है सूर्य क्षेत्र होता है और यहाँ पर ये एक सन लाइन इस तरीके की होती है। तो जिनकी भी मैरिज लाइन ये सन लाइन को काटती हुई आगे बढ़ जाती है, तो इसके कारण ये जो स्थितियाँ होती हैं ये भी थर्ड पर्सन की एंट्री के कारण वैवाहिक जीवन जो है वो नरक बन जाता है और व्यक्ति को कई बार अपयश और बदनामी का सामना करना पड़ता है। अगली स्थिति में फ्रेंड्स, यदि मैरिज लाइन जो है वो मैरिज लाइन जो है वो शुक्र पर्वत से कोई लाइन आकर, ये जो आपको अंगूठे का नीचे का स्थान दिखाई पड़ रहा है ये शुक्र पर्वत कहलाता है। तो शुक्र पर्वत से मान लीजिए कोई लाइन इस तरीके से मैरिज लाइन को जाकर काट देती है इस तरीके से, तो ये भी स्थिति अच्छी नहीं मानी जाती है। और ऐसे लोगों की जो Married Life होती है बहुत ही ख़राब होती है, क्योंकि ये लोगों के अक्सर डिवोर्स होते हैं। ये डिवोर्स का संकेत करती है ये लाइन, क्योंकि ये लाइन यहाँ पर लाइफ लाइन को भी काट रही है। ये लाइफ लाइन है तो लाइफ लाइन को भी ये लाइन यहाँ आके काट रही है। तो ऐसे लोगों को इस पर्टिकुलर एज में व्यक्ति को काफ़ी मानसिक तनाव से भी गुजरना पड़ता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कई लोगों के हाथ में गर्डल ऑफ वीनस यानी कि शुक्र वलय पाया जाता है। शुक्र वलय जो होता है वो स्टार्टिंग की दोनों उंगलियों के बीच से यहाँ से इस तरीके से कईयों के हाथ में और लास्ट की दोनों फिंगर के बीच में इस तरीके से ख़त्म होता है। तो इस शुक्र वलय पर यदि किसी किसी के हाथ में मैरिज लाइन जो होती है वो शुक्र वलय तक जाकर टच करती है इस तरीके से, तो ये स्थिति भी अच्छी नहीं मानी जाती है, क्योंकि ये जो शुक्र वलय होता है ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो काफ़ी अधिक कामुक होते हैं और ऐसे लोगों में अपोजिट सेक्स की तरफ ज़्यादा आकर्षण होता है और कई बार ये एक से ज़्यादा जगहों पर भी अपने संबंध बनाते हैं और इसलिए इनकी Married Life में काफ़ी तनाव और प्रॉब्लम्स रहती हैं और इसलिए इनकी मैरिज लाइफ जो होती है वो टूटने की कगार पर आ जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, वैवाहिक जीवन के लिए हमें गुरु और शुक्र स्थान को भी देखना चाहिए। तो जो इंडेक्स फिंगर के नीचे वाला स्थान होता है ये गुरु स्थान कहलाता है और शुक्र स्थान ये अंगूठे के नीचे वाले स्थान को, इसको हम शुक्र स्थान बोलते हैं। तो इन दोनों स्थानों को भी हमें इसलिए देखना चाहिए क्योंकि ये दोनों ही स्थान गुरु और शुक्र स्थान जो होते हैं वो विवाह विवाह के लिए कारक स्थान माने जाते हैं। तो यदि ये दोनों स्थान मान लीजिए दोष दोषपूर्ण है, मान लीजिए इन स्थानों पर भी कुछ अशुभ चिन्ह है, जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए इस तरीके से जाली या ग्रिल का निशान बना हुआ हो, या फिर कोई तिल का निशान हो, या फिर यहाँ पर इन स्थानों पर कोई द्वीप जैसा बना हुआ हो मान लीजिए, तो ये जो स्थान हैं ये दोषयुक्त हो जाते हैं। और इस तरीके की जाली मान लीजिए शुक्र स्थान पर हो तो ये सारे चिन्ह जो हैं वो काफ़ी अशुभ होते हैं और तिल वगैरह जो हैं वो बिल्कुल भी इस इन स्थानों पर अच्छे नहीं माने जाते हैं और ऐसे में व्यक्ति का जो वैवाहिक जीवन होता है उसमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो थे कुछ चिन्ह जो कि व्यक्ति की डिस्टर्ब मैरिड Married Life की तरफ संकेत करते हैं। मैरिज से रिलेटेड फ्रेंड्स अन्य टॉपिक पर भी मैंने पहले भी वीडियो बनाए हैं जो कि आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को ज्योतिष, हस्तरेखा और वास्तु से संबंधित जानकारियों के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.